जय हिंद। इस वीडियो में tuni textiles mills limited company पर बात करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, tuni textiles textile सेक्टर की शानदार कंपनी है। जिस तरह से कंपनी के share प्राइस में लगातार उछाल देखे जा रहे हैं, ऐसा कहना गलत नहीं होगा कि आने वाले समय में अगला ट्राइडेंट बनते हुए आपको दिख सकता है। सवाल यह है कि जब share प्राइस काफ़ी तेज़ी से ऊपर जा रहा है, अपर पर अपर सर्किट लग रहे हैं, तो ऐसे में अब हमें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए या थोड़ा और इंतजार करना चाहिए। और जो नए लोग हैं, क्या उन्हें इस लेवल पर कंपनी का share प्राइस अभी जहाँ है यहाँ पर इसको बाई करना ठीक रहेगा या थोड़ा और रुकना होगा? इन्हीं सब सवालों पर इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। सब कुछ आपको बताऊंगा बिल्कुल आसान भाषा में। तो बिना किसी देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले लोग जानते हैं वीडियो में होता है कि यह जो कंपनी है tuni textiles mills limited काम क्या करती है, बिजनेस मॉडल को समझाया जाता है। तो आज भी मैं आपको बताऊंगा कि जो कंपनी है textiles सेक्टर की कंपनी है। और जब हम textiles सेक्टर की बात करते हैं तो इसका मतलब ये होता है ज़्यादातर कि कंपनी कपड़ा के व्यवसाय से जुड़ी हुई है, कपड़ा बनाने का बेचने का काम करती है। समझ गए। अब देखिए कंपनी का मार्केट कैप है तिरसठ करोड़ रुपए, तिरसठ करोड़ अर्थात एक mid cap company, sorry penny stock है। और share प्राइस देखेंगे पाँच रुपये बारह पैसा है आज के दिन का। अपर सर्किट लगा है, share प्राइस रोज पाँच परसेंट के हिसाब से ऊपर की तरफ भागते जा रहा है। हाई देखेंगे, हाई लगा चुका है पाँच रुपये बारह पैसा का। अब देखिए यह जो share प्राइस है वही इसका हाई है। इसका मतलब ये हुआ कि कंपनी अभी बावन वीक हाई पर है, मतलब इस कंपनी का share प्राइस बावन वीक के हाई पर है और लगातार ऊपर की तरफ बढ़ते जा रहा है। आप इस ग्राफ में देखिए अट्ठाईस दिसंबर से अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से इस कंपनी का share प्राइस बढ़ना शुरू हुआ और अभी इक्कीस फरवरी है, आज आज के दिन तक कंपनी का share प्राइस लगातार अप ट्रेंड ग्राफ में ही है, अर्थात दो माह से कंपनी का share प्राइस ऊपर की तरफ ही बढ़ते जा रहा है। अट्ठाईस दिसंबर को जब इस कंपनी का ग्राफ ऊपर की तरफ उठना शुरू हुआ, उस समय इस कंपनी का share प्राइस एक रुपये अस्सी पैसा था। एक रुपये अस्सी पैसा से उठकर आज देखेंगे पाँच रुपये बारह पैसा तक आ गया है, अर्थात दो माह में करीब करीब दो सौ परसेंट का इस कंपनी ने रिटर्न दिया है। आपको रिटर्न के मामले में बताऊं कितना ताकतवर है यह कंपनी। यहाँ थोड़ा सा आप देखेंगे एक सप्ताह में सिर्फ इस कंपनी ने सत्ताईस पॉइंट चार दो परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। सत्ताईस पॉइंट चार दो परसेंट कहने का मतलब मान लीजिए तीस परसेंट, यानी कि एक सप्ताह पहले अगर किसी व्यक्ति ने इसमें एक लाख रुपए लगाए होते तो अब तक एक लाख तीस हज़ार रुपये बन चुके होते हैं। वहीं एक माह में देखेंगे तो एक सौ उनतालीस परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है और एक साल में सात सौ तेरह परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। तो इस रिटर्न को देखते हुए और कंपनी का जो फंडामेंटल देखते हुए कहना गलत नहीं होगा कि नेक्स्ट ट्राइडेंट यह बन सकता है। तो अब आइए मुद्दे पर आते हैं कि जो लगातार share प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है, अपर सर्किट पर अपर सर्किट लग रहा है, तो सवाल ये कि तेजी कहाँ तक देखने को मिल सकती है। आप समझेंगे इस कंपनी का जो रेजिस्टेंस लेवल है, रेजिस्टेंस लेवल को शॉर्टकट में आर कहते हैं और जो सपोर्ट लेवल होता है उसको एस कहते हैं। यह जो रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल होता है वन से लेकर फोर तक होता है, इसलिए S one, S two, S four होता है और R one, R two, R three, R four होता है। देखिए इसका आर वन लेवल था पाँच रुपया जीरो तीन पैसा, उसको यह पार कर चुका है। अब आ गया है are to level के आसपास। Are to level है पाँच रुपया अठारह पैसा, अर्थात अगर इस कंपनी का share price R two level को पार करके ऊपर चला जाता है तब उम्मीद है कि कंपनी का share प्राइस सात आठ रुपये तक जाने को दिख सकता है। और सपोर्ट लेवल है चार रुपये अंठावन पैसा। मान लीजिए अब अपर सर्किट अगर ब्रेक हो जाता है और share प्राइस नीचे आने लगता है तो आ सकता है चार रुपये अंठावन पैसा के आसपास तक।
क्योंकि आरएसआई देखेंगे तिरानवे पॉइंट पाँच चार है, लगभग चौरानवे के आसपास है। और आपको पता है आरएसआई सत्तर के ऊपर चला गया है, मतलब अभी ओवरबॉट जोन में है, कभी भी नीचे की तरफ लुढ़क सकता है। लेकिन मेरा अनुमान है कि पंचानवे के जब पार चल जाएगा आरएसआई तब share प्राइस नीचे की तरफ लुढ़कना शुरू होगा। तो जब तक यह पंचानवे के पार जाएगा तब तक यह इसका जो share प्राइस है आराम से आर टू लेवल को पार कर चुका रहेगा और share प्राइस सात रुपये के आसपास चला जाएगा। अब समझिए, अब हम लोग यहाँ तक आप बात समझ गए। अब फंडामेंटल चेक करते हैं कि फंडामेंटली कंपनी कितना स्ट्रॉन्ग है। तो समझेंगे क्वार्टर थ्री के रिजल्ट हाल ही में आए हैं, उसमें कंपनी का रेवेन्यू तेरह करोड़ ग्यारह लाख से बढ़कर तेरह करोड़ इकतालीस लाख हो गया है। अर्थात तीन माह में कंपनी को करीब करीब तीस लाख का रेवेन्यू, शुद्ध रेवेन्यू इसको प्राप्त हुआ है। और बात करें पीएटी अर्थात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, जिसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं, यह तो इनकम हो गया। अब मुनाफा कितना हुआ वो भी देखना चाहिए ना। तो देखिए क्वार्टर टू में कंपनी को मुनाफा नहीं हुआ था, लॉस हुआ था, दो लाख का लॉस हुआ था क्वार्टर टू में। कंपनी क्वार्टर थ्री में उस दो लाख का लॉस को रिकवर करते हुए पाँच लाख का प्रॉफिट लेकर आई है। और अर्निंग पर share तो कुछ नहीं बढ़ा है, पिछले क्वार्टर में भी जीरो था, इस क्वार्टर में भी जीरो है। तो earning per share penny share में कुछ खास मायने नहीं रखता। और इसके आगे देखेंगे तो कंपनी का पास जो रिजर्व है, रिजर्व निगेटिव में है, माइनस अठहत्तर लाख का रिजर्व है कंपनी के पास। और लेकिन कर्जा देखेंगे तो कर्जा सिर्फ छः लाख का है, भी कर्जा कुछ ज़्यादा नहीं है। असेट्स देखेंगे यानी कि जो कंपनी की खुद की संपत्ति होती है वो इकतीस करोड़ तेरह लाख की है और यह स्टेबल है पिछले कुछ क्वार्टर से। लायबिलिटीज यानी कि वो संपत्ति, उतने रुपए की संपत्ति जो दूसरों को लौटानी है वो अट्ठारह करोड़ पचहत्तर लाख की है, अर्थात लायबिलिटीज की जो अमाउंट है वो ज़्यादा है, यह थोड़ा कम होना चाहिए। और यह भी देखेंगे तो बढ़ते जा रहा है, मतलब साल दर साल लायबिलिटीज़ का जो अमाउंट है बढ़ते जा रहा है, इसको कंपनी को कम करना चाहिए और असेट्स बढ़ाना चाहिए। और समझिए कंपनी में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी इक्कीस पॉइंट सात तीन प्रतिशत है, ये काफ़ी अच्छा है। पब्लिक के पास सतहत्तर पॉइंट आठ नौ प्रतिशत की हिस्सेदारी है। जैसे कि आप जानते हैं कि ज़्यादातर पेनी स्टॉक में पब्लिक के पास हिस्सेदारी ज़्यादा होती है। और लेकिन अच्छी बात यह भी कि इसमें डी आई आई अर्थात domestic institution investor zero point three eight percent की हिस्सेदारी है। अर्थात जब डी आई आई और प्रोमोटर्स हैं तो इसमें मैनिपुलेशन होने के चांस काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। ट्रेंड देखेंगे तो अभी इसका जो ट्रेंड है बुलिश ट्रेंड है, अर्थात इसका share प्राइस और भी ऊपर जाने की संभावना है। लेकिन पीई रेशियो पाँच सौ इकतीस के आसपास चला गया। देखिए पीई रेशियो काफ़ी हाई हो गया। वैसे तो पेनी स्टॉक का पीई रेशियो हाई होता ही है, लेकिन फिर भी अगर सौ के आसपास होता तो ठीक रहता। और अगर ओवरऑल बात करें तो tuni textile textile सेक्टर की कंपनी है। मैं बार बार कहता हूँ textiles सेक्टर का जो बिजनेस है भारत में इसका भविष्य है और यह जो कंपनी का फंडामेंटल है फंडामेंटल भी ठीक है। तो अगर कोई व्यक्ति नया है इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते है तो बेशक कर सकते हैं, लेकिन अभी आर एस आई काफ़ी ऊपर है, पंचानवे के आसपास है, नीचे आने दीजिए। जब यह तीस चालीस के आसपास आएगा share प्राइस भी तब तक थोड़ा डाउन हो चुका रहेगा, वहाँ पर आप बाई कर लीजिएगा। और बाकी जो लोग ये सोच रहे हैं कि उन्हें प्रॉफिट बुक करना चाहिए नहीं करना चाहिए, बेशक प्रॉफिट बुक कर लीजिए, अभी मौका है। प्रॉफिट कितना बुक करना है आपको, सबसे पहले तो आप जितना लागत लगाए हैं लागत निकाल लीजिए और उसके बाद जो प्रॉफिट बचता है उसका पचास परसेंट हिस्सा प्रॉफिट का निकाल लीजिए, बाकी उसमें पड़े रहने दीजिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।